तो दोस्तों GeM Portal पर एक नई वीडियो के साथ आप सबका स्वागत करता हूं और आज हम यहां बात करने वाले हैं दोस्तों विवाद से विश्वास। दोस्तों अगर आप GeM Portal इस्तेमाल करते हैं, चाहे बायर की तरफ से हो चाहे सेलर की तरफ से, अगर आप GeM Portal को इस्तेमाल करते हैं तो आपने देखा होगा कि आपको यहाँ एक नया ऑप्शन मिला है विवाद से विश्वास। पहले यहाँ पे डैशबोर्ड, मार्केट, फॉरवर्ड ऑप्शन, ये सारे ऑप्शन आपको मिलते थे, लेकिन ये वाला जो ऑप्शन है ये अभी नया ऑप्शन आया है, नया ऑप्शन जो है यहाँ पे जोड़ा गया है। तो बेसिकली हम इसी के बारे में बात करने वाले हैं कि ये ऑप्शन क्यों दिया गया है, GeM Portal पे इसकी ज़रूरत क्या है और इसके फ़ायदे नुकसान क्या है और किसके यूज़ के लिए इसको दिया गया है, ये सेलर के लिए है या फिर ये बायर के लिए है। दोस्तों सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि जो ये स्कीम है विवाद से विश्वास, ये कोई नई स्कीम नहीं है, ये काफ़ी पुरानी स्कीम है। 2020 में इसको जो है गवर्नमेंट के थ्रू लॉन्च किया गया था, जो कि इनकम टैक्स डिपार्टमेंट के लिए था। तो उसके बारे में भी बात करेंगे, लेकिन सबसे पहले मैं आपको बता दूं दोस्तों कि जो GeM Portal पे अब 2023 में, 2020 के बाद करीब तीन साल के बाद इसकी ज़रूरत GeM पे क्यों पड़ी और किस क्यों किस वजह से इस ऑप्शन को यहाँ दिया गया है। और साथ ही साथ में बात करेंगे, जब आप इस पर क्लिक करते हैं तो इस पेज पे आते हैं और यहाँ आपको दो ऑप्शन मिलते हैं, जहाँ पे आपको मैनुअल और नोटिस दिखाई देता है। ये मैनुअल करीब 25 से 30 पेज का है दोस्तों, ये 26 पेज का है और अगर आप इसके नोटिस को देखते हैं तो ये भी करीब तीन पेज का है। दोस्तों मैं आपको इसको भी समझाऊंगा और इस नोटिस को भी समझाऊंगा कि इसको यूज़ कैसे करना है, किस लिए दिया गया है, क्या-क्या बताया गया है इसमें। तो दोस्तों विवाद से विश्वास को समझने के लिए सबसे पहले मैं आपको कुछ छोटी-छोटी चीज़ें, जो बेसिक चीज़ें होती हैं, वो बताने वाला हूँ। अगर आपने बेसिक चीज़ को समझ लिया तो फिर वो जो 25-30 पेज का इतना बड़ा नोटिस दिया हुआ है और जो है काफ़ी चीज़ें उसमें लिखी हुई हैं, उनको समझने में दोस्तों बहुत आसानी होगी। तो आप इन पॉइंट को ज़रा ध्यान से देखें। सबसे पहले यहाँ पे आप देखिए, what is Vivad se Vishwas scheme for GeM portal in 2023, 2023। तो जैसा कि मैंने आपको बताया कि ये स्कीम जो है पुरानी स्कीम है, इनकम टैक्स डिपार्टमेंट के थ्रू, गवर्नमेंट के थ्रू इसको लॉन्च किया गया था 2020 में। अच्छा, इसको लॉन्च क्यों किया गया था, उसकी वजह क्या है, इसको जो है इनकम टैक्स डिपार्टमेंट की तरफ से लॉन्च किया गया था किस लिए, इनकम टैक्स और जो इनकम टैक्स पेयर हैं, यानी कि इनकम टैक्स डिपार्टमेंट और जो इनकम टैक्स पेयर हैं, इनके बीच का जो मैटर था, किसी भी तरह का जो डिस्प्यूट था, उस मैटर को सॉल्व करने के लिए इस स्कीम को लॉन्च किया गया था। और अब 2023 में GeM पर इस स्कीम को लेके आया गया है। तो GeM पर इस स्कीम को लाने का 2023 में मकसद क्या है दोस्तों, वो मकसद ये है कि जो कोरोना काल था, जो पेंडेमिक आया था 2020 में, तब से लेकर के और 2023 के बीच में जो GeM और जो GeM के सेलर के बीच में जो डिस्प्यूट है, जो मैटर है, उसको सॉल्व करने के लिए इस, इसको यहाँ पे लाया गया है।
इसके तहत क्या क्या किया जाएगा? इसके तहत दोस्तों जो है 2020 से लेकर के जो पीरियड मैं अभी आपको बताऊंगा, 2020 और 2023 के बीच में जो ईएमडी रिफंड का है वो वो काम किया जाएगा। एलडी रिफंड जिसको लिक्विड डैमेज बोलते हैं, जैसे कि अगर अगर कोरोना काल में बात करें तो उस वक्त क्या था, ट्रांसपोर्ट बंद हो गया था, लेबर नहीं थी, तो ऑर्डर तो मिल रहे थे GeM पे लेकिन सप्लाई नहीं हो पा रही थी, तो जिसकी वजह से जो है एलडी लगा दिया गया था। तो वो जो है एलडी जो है वो रिफ़ंड किया जाएगा, ईएमडी रिफ़ंड की जाएगी, उसके साथ साथ सिक्योरिटी रिफ़ंड होगा, रिस्क परचेज रिकवरी रिफ़ंड होगा। ये सारी चीज़ें क्या है, सेलर के थ्रू सबमिट की गई चीज़ें हैं जो रिफ़ंड मिलेंगी सेलर को, उसके बारे में यहाँ बताया जा रहा है। डिपार्टमेंट रिवोकेशन है, अकाउंट सस्पेंडेड है, किसी भी वजह से अगर किसी का अकाउंट सस्पेंड हुआ था इस दौरान, पेंडेमिक के दौरान, तो वो जो है उसको वापस दिया जाएगा उसका अकाउंट। उसके अलावा refund of forfeited performance security यानी पी बी पी जी है, पी बी जी है, जो कि सेलर के द्वारा सबमिट किया जाता है, इसको रिफंड किया जाएगा। ई एम डी भी सेलर के द्वारा रिफंड जो है सबमिट की जाती है, इसको भी रिफंड किया जाएगा। Refund of liquidated damage, LD जो है वो भी रिफंड की जाएगी। अब यहाँ पर रिलीफ किस किस को मिलेगा, क्या क्या मिलेगा दोस्तों? यहाँ पे जो है refund of risk purchase recovery, इसका रिलीफ लोगों को मिलेगा, सेलर को मिलेगा। रिवोकेशन ऑफ बैनिंग ऑर्डर, अगर किसी भी तरह का कोई बैन लगाया गया था तो वो हटा लिया जाएगा, उस पर भी रिलीफ मिलेगी। और ये जो ड्यूरेशन है वो होगा 19 फरवरी 2020 से लेकर के 31 मार्च 2022 के बीच के जो मैटर हैं सिर्फ उन्हीं के लिए ये स्कीम लाई गई है। ध्यान रहे दोस्तों, ये बहुत ज़रूरी चीज़ है कि 19 फरवरी 2020 से लेकर के 31 मार्च 2022 के बीच में जो मैटर थे, सेलर के जो मैटर, सेलर और परचेजर के बीच में या सेलर या डिपार्टमेंट के बीच में जो मैटर थे, उनको सॉल्व करने के लिए ये विवाद से विश्वास स्कीम जो है वो लाई गई है। इसके बाद दोस्तों रिलीफ में और क्या क्या है, इसमें जो है कंडीशन है कुछ, वो क्या है कि उसी सेलर को, सिर्फ उन्हीं सेलर को रिलीफ मिलेगा जो कि एमएसएमई के तहत रजिस्टर्ड होंगे, और जो रिफंड मिलेगा वो कितना मिलेगा, वो 95% मिलेगा। याद रहे दोस्तों। अब बात करते हैं दोस्तों कि इसको अप्लाई कैसे करना है। अगर कोई सेलर चाहता है कि इस दौरान में 19 फरवरी 2020 से लेकर के 31 मार्च 2022 के बीच में अगर इस तरह का कोई मैटर उसका अटका हुआ है, पेंडिंग में में है, तो उसको कैसे वो अप्लाई कर सकता है, इसके बारे में दोस्तों हम बात करेंगे। तो इसके लिए दोस्तों आपको पोर्टल पे चलना है। पोर्टल पे चलते हैं और पोर्टल पे जाने के बाद जैसा कि मैंने बताया यहाँ पे आपको डैशबोर्ड मिलता है और डैशबोर्ड पे यहाँ पे एक नया ऑप्शन मिला है। जब आप इस पर क्लिक करते हैं तो आप एक नए पेज पे चले जाते हैं यहाँ पे, और यहाँ पे आपको जो है ये दो पीडीएफ मिलते हैं जो कि मैंने यहाँ ओपन किया हुआ है। सबसे पहले इसकी बात कर लेते हैं, ये जो तीन पेज का है। तो दोस्तों जो मैंने प्रेजेंटेशन अभी आपको दिखाई है, जो बेसिक चीज़ बताई है वो यहीं से है दोस्तों। 11 अप्रैल को ये जो है नोटिस जारी किया गया था गवर्नमेंट की तरफ से, जिसको हम नोटिस कह सकते हैं, ऑफिस मेमोरेंडम कह सकते हैं। और इसके अंदर बताया गया था कि किस किस तरह से जो है सेलर को जो है मैटर जो है, डिस्प्यूट जो मैटर है उनको किस तरह से सॉल्व किया जाएगा। यहाँ पे जो है पैरामीटर दिए गए हैं, एलिजिबिलिटी कंडीशन दी गई है। बेसिक चीज़ मैंने आपको बता दी है, बाकी चीज़ें आप यहाँ से देख सकते हैं कि जो है आपकी एलिजिबिलिटी है या नहीं है। हालांकि मैंने आपको बता दिया कि एमएसएमई के तहत रजिस्टर्ड होना चाहिए, कोई भी सेलर है तभी वो इसका फ़ायदा उठा पाएगा। यहाँ मैंने डेट भी आपको बता दिया कि 19 फरवरी 2020 से लेकर के 31 मार्च 2022 के बीच का जो मैटर है उन्हीं मैटर को यहाँ पे कंसिडर किया जाएगा। कि कोरोना के दौरान, कोविड नाइन्टीन कोविड नाइन्टीन के दौरान ये जो ऑप्शन आपको मिले थे, ये यहाँ पे जो आप देख रहे हैं, ये जो लोगों ने, जो सेलर ने इनको जो सबमिट किया था, पीबीजी हो, ईएमडी हो, एलडी हो, इसको जो सबमिट किया था, ये जो इसकी जो राहत है, इसकी जो मैटर है, इसको सॉल्व किया जाएगा, ये वापस मिल जाएगी सेलर को। उसके अलावा इसके अंदर क्या होगा, जो refund of risk purchase recovery, जैसे कि मैंने पहले बता दिया, और जो किसी तरह का बैन का ऑर्डर है वो सब वापस ले लिया जाएगा इस दौरान में, जो पीरियड मैं आपको बता रहा हूँ। उसके बाद यहाँ पे देखिए ये वाला है कॉज ऑफ एक्शन है और अमाउंट है, एक्सटेंट एक्सटेंट ऑफ रिलीफ। तो ये भी मैंने आपको वहाँ प्रेजेंटेशन में बता दिया कि जो भी आपको रिफंड मिलेगा, चाहे वो एलडी हो, ईएमडी हो या जो भी है, जो आपको रिफंड मिलेगा वो 95% मिलेगा। और साथ ही साथ में कोई भी यहाँ पे देखिए no interest shall be paid, कोई भी इंटरेस्ट जो है वो पेड नहीं किया जाएगा, जो अमाउंट था आपको वही अमाउंट मिलेगा 95% के हिसाब से। तो ये चीज़ें आप जो है नोट जो है यहाँ पे चार पांच पॉइंट है, ये बहुत खास है, इनको आप पढ़ लीजिए, समझ जाएंगे आप कि यहाँ पे जो है आ, किस तरह के लोगों को किस किस तरह की राहत दी जा रही है, किस तरह के मैटर को सॉल्व किया जा रहा है। अब दोस्तों बात करते हैं इसको अप्लाई कैसे करना है। तो अप्लाई करने के लिए इन्होंने यहाँ पे यूज़र मैनुअल दिया हुआ पूरा, ये वाला जो यूज़र मैनुअल है जो मैंने यहाँ ओपन किया हुआ है, इस यूज़र मैनुअल को आपको खोलना है और एक बार समझ लेना है। मैं आपको बेसिक चीज़ें बता देता हूँ कैसे अप्लाई करना है। उसके लिए दोस्तों यहाँ पे सबसे पहले पेज पे देखिए इन्होंने एक हेल्पलाइन नंबर दिया हुआ है और साफ-साफ लिखा हुआ है do not call on normal GeM helpline. जो GeM Portal की हेल्पलाइन नंबर होती है उस पर कॉल नहीं करना है। इससे रिलेटेड, विवाद से विश्वास से रिलेटेड अगर किसी भी क्यूरी के लिए आपको कॉल करना है तो इस नंबर पे ही कॉल करना है, अदर नंबर पे कॉल नहीं करना है। अब दोस्तों इसको अप्लाई करने का तरीका क्या है कि उसके लिए सबसे पहले आपको क्या करना है कि आपको जो है अपनी एलिजिबिलिटी देखनी है, जो मैंने वहाँ बताई। अगर आप एलिजिबल हैं तो आपको क्या करना है, आपको अपने पोर्टल को लॉगिन करना है। लॉगिन करने के बाद जो सबसे पहला ऑप्शन होता है वो ये होता है, इस तरह से आपको जो है पॉपअप विंडो मिलेगी और इस पॉपअप विंडो में आपको बताया जाएगा कि आपकी जो प्रोफाइल है उसको अगर इनकम्प्लीट है तो सबसे पहले उसको कंप्लीट कर लीजिए। तो जब आप लॉगिन करते हैं, लॉगिन करते समय आपको क्या करना है, आपकी प्रोफाइल अगर इनकम्प्लीट है तो जा कर के उसको कंप्लीट कर लीजिए, जिसके अंदर आपको यहाँ पे देखिए बेसिक चीज़ें हैं, जैसे कि यहाँ पे बिजनेस डिटेल है, पेन डिटेल है, अकाउंट डिटेल है, ये सारी चीज़ें आपको भर करके अपनी प्रोफाइल को कंप्लीट कर लेना है अगर नोटिफिकेशन दे रहा है इनकम्प्लीट का तो। क्योंकि अगर आप प्रोफाइल कंप्लीट नहीं करते हैं, इनकम्प्लीट होती है, तो आप एलिजिबल नहीं होंगे, इसमें अप्लाई नहीं कर पाएंगे, यहाँ पे अप्लाई नहीं कर पाएंगे।
तो आप प्रोफाइल को कंप्लीट कर लीजिए। प्रोफाइल कंप्लीट करने के बाद जो है आपको, तो आप जब विवाद से विश्वास के पोर्टल पे आते हैं तो आपको कुछ इस तरह से यहाँ पे देखिए, मैं इसको जूम कर देता हूँ थोड़ा। देखिए यहाँ पे इस तरह से आपको ये वाली विंडो मिलेगी। ये जो क्लेम आईडी है ये आपको नहीं दिखाई देगी, ये वाली विंडो सिर्फ दिखाई देगी माई डैशबोर्ड से लेकर के और न्यू क्लेम रिक्वेस्ट तक। तो आपको न्यू क्लेम रिक्वेस्ट पे क्लिक करना है। यहाँ पे एक एक चीज़ बताई गई है और उस पर जा कर के आपको वहाँ पे क्लेम अप्लाई करना है। क्लेम अप्लाई के दौरान आपको ये हंड्रेड परसेंट पूरा करना है। हंड्रेड परसेंट पूरा करने के बाद जो है आपका जो क्लेम है वो रजिस्टर्ड हो जाएगा और यहाँ पे क्लेम आईडी के साथ आपकी रिक्वेस्ट दिखाई देगी कुछ इस तरह से। और इसके बाद आप जो है यहाँ पे स्टेटस भी देख सकते हैं, जैसे कि यहाँ पे देखिए पोर्टल पे ना पेंडिंग, रिजेक्टेड, अप्रूव्ड, सेटल्ड, सारी स्टेटस जो है दिखाएगा, लेकिन उससे पहले अप्लाई करने के बाद वो स्टेटस ये आप इनको चेक कर सकते हैं। तो यहाँ पे अगर आप इसको देखेंगे अच्छे से तो आपको पता चल जाएगा कि जो न्यू क्लेम है उस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको select select of contact bid जो है वो सिलेक्ट करना होता है, क्लेम टाइप करना होता है, बिड नंबर डालना होता है, बिड डेट डालना होता है। ये सारी डिटेल आपको पता होगी। आप वो डिटेल डाल करके और फिर इस फॉर्म को भर दीजिए। ये बेसिकली एक फॉर्म है। इस फॉर्म को भरने के बाद आपको जो है क्लेम रिक्वेस्ट, क्लेम आईडी मिल जाती है और आप उसका स्टेटस चेक कर सकते हैं यहाँ से इस तरह से। देखिए यहाँ पे जैसे इन्होंने, ये एक सेलर है जिसने एक दो तीन चार पाँच पाँच क्लेम किए हैं रिफंड के लिए। एलडी रिफंड है, यहाँ पे एलडी रिफंड है, ये भी एलडी रिफंड है, ये है परफॉर्मेंस सिक्योरिटी रिफंड। तो इस तरह से इन्होंने क्लेम कर रखा है। अब जो भी स्टेटस है वो स्टेटस भी यहाँ से पता चलता रहेगा। देखिए पेंडिंग है, सब पेंडिंग दिखा रहा है। जो मैटर सॉल्व हो जाएगा वो यहाँ पे सॉल्व दिखाएगा और आपको जो है रिफंड मिल जाएगा। तो दोस्तों इसके रिगार्डिंग अगर कोई क्वेश्चन रह गया है या मुझसे कुछ छूट गया है तो आप कमेंट में ज़रूर बताइएगा, मैं आपको उसको भी क्लियर कर दूंगा।